hlo friends, आपका स्वागत है हमारे channel physics with pragya में। आज का आपका topic physics का नहीं बट हिंदी का है। तो हिंदी में हमने क्या किया है, कुछ कवियों के जीवन परिचय अपने हिंदी में शामिल किए हैं। तो आज का आपका topic है, आप topic देख सकते हैं अयोध्यासिंह उपाध्याय जी का हम आज जीवन परिचय देखने वाले हैं। तो जीवन परिचय की बात करें तो जीवन परिचय में तीन पॉइंट्स इंपॉर्टेंट होते हैं। वो कौन कौन से होते हैं? तीन पॉइंट्स। फर्स्ट होता है आपका स्मरणीय बिंदु, सेकंड होता है आपका जीवन परिचय और थर्ड होता है आपका साहित्यिक परिचय। ये तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, तो इनको बिल्कुल भी आपको शॉर्टकट नहीं लेना है। लॉन्ग वे में चलेंगे तो अच्छे नंबर आपको मिलेंगे, शॉर्टकट वालों को अच्छे नंबर नहीं मिलते हैं। तो अगर आप लॉन्ग लेंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो फर्स्ट आपके होते हैं स्मरणीय बिंदु। सबसे इम्पॉर्टेंट, सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स जो होते हैं वो होते हैं आपके स्मरणीय बिंदु, क्योंकि एग्जामिनर क्या करता है, जब आपका आपकी कॉपी देखता है तो वो क्या करता है, सबसे पहले हाईलाइटेड पॉइंट देखता है कि बच्चे को क्या आता है, उसने सही लिखा है कि नहीं, और बाकी पूरी आपकी उसमें नहीं देखता, सबसे पहले आपके हाईलाइटेड पॉइंट को देखता है। ठीक, तो आपको स्मरणीय बिंदु तो बिल्कुल ही स्किप नहीं करने और अच्छे से अच्छा एक्सप्रेशन देते हुए करनी है। ठीक है, तो बिना टाइम वेस्ट किए देखते हैं इनका जन्म। अयोध्यासिंह उपाध्याय जी का जन्म 15 अप्रैल सन अठारह सौ पैंसठ ईस्वी को हुआ। कब हुआ? सन 15 अप्रैल सन अठारह सौ पैंसठ ईस्वी को अयोध्यासिंह उपाध्याय जी का जन्म हुआ। ठीक है, तो इनकी मृत्यु कब हुई? 16 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस, अठारह सौ पैंसठ को जन्म, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को इनकी मृत्यु हुई। जन्म स्थान इनका कहाँ था भैया? जन्म स्थान इनका था निजामाबाद आजमगढ़। इनका जन्म स्थान आजमगढ़ जिले के निजामाबाद नामक स्थान पे हुआ। बात करें इनके पिता की, तो इनके पिता कौन थे? इनके पिता थे पंडित भोलानाथ उपाध्याय। तो देखिए आप, इनके पिता पहले से ही पंडित थे। अब ये पंडित थे तो क्या होता है कि जो जिस मतलब जिसके घर में जो व्यवसाय चल रहा होता है या जैसी भी उनके घर में वो होती है, तो बच्चे भी कुछ वैसे ही निकलते हैं, उनके कुछ ना कुछ लक्षण उसमें आते हैं। तो अब ये पंडिताई करते थे तो इनके अंदर भी कुछ ना कुछ रचनाएं आएंगी, वैसा ही ज्ञान होगा। तो वैसे ही इनके अंदर भी प्रारंभ से ही वैसी शिक्षाएं इनके अंदर थी। ठीक है, भाषाओं का ज्ञान और इनके अंदर प्रतिभा थी। ठीक, अब आगे देखते हैं इनकी पत्नी जो थी, इनकी पत्नी का क्या नाम हुआ? इनकी पत्नी का नाम निर्मला देवी। पत्नी का इनके नाम निर्मला देवी था। और ये सभापति किस सभा के थे? हिंदी साहित्य सम्मेलन के ये सभापति थे। कौन? अयोध्या अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी। ठीक, सम्मान इनको किस चीज का सम्मान मिला? मंगला प्रसाद पारितोषिक का। अयोध्यासिंह उपाध्याय को मंगला प्रसाद पारितोषिक मिला। ठीक है, इनकी जो रचनाएं हैं, इनकी रचनाएं हैं प्रिय प्रवास, अधकिला फूल, वैदेही वनवास, पारिजात और रस कलश। ठीक, ये इनकी रचनाएं किसकी? अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध की।
तो बात करें अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी की जो रचनाएं हैं वो एक एक नंबर में बहुत ही ज़्यादा पूछी जाती हैं, बहुत ज़्यादा ही इनको, इनकी जगह और जो आपकी जयशंकर प्रसाद है इनकी रचनाओं को बहुत ही ज़्यादा बार पूछा जाता है, तो इनकी रचनाएं आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, ठीक। तो बात करें इनकी रचनाओं, इसके जीवन परिचय के बारे में, तो बात करें इनके जीवन परिचय के बारे में तो अयोध्यासिंह उपाध्याय जी का जो जीवन परिचय है आप देख सकते हैं। अयोध्यासिंह उपाध्याय जी का जन्म सन अठारह सौ पैंसठ ईस्वी को, जैसे ही हमने हाईलाइटेड पॉइंट पे बताया, आजमगढ़ जिले के निजामाबाद नामक स्थान पे हुआ था। इनके पिताजी का नाम, इनके पिताजी का नाम पंडित भोला सिंह उपाध्याय था, ठीक है। इनके पिताजी का क्या नाम था? पंडित भोला सिंह उपाध्याय। और जब ये पाँच वर्ष की अवस्था में थे तो इन्होंने क्या किया था, फारसी के माध्यम से इनकी प्रारंभिक शिक्षा हुई। इनकी प्रारंभिक शिक्षा किस माध्यम से हुई? फारसी के माध्यम से इनकी प्रारंभिक शिक्षा हुई। तब ये कितने थे? पाँच वर्ष की आयु के थे। और वर्नाक्यूलर से इन्होंने क्या किया, वर्नाक्यूलर आपका स्कूल था, इनका स्कूल था जिससे इन्होंने मिडिल की परीक्षा पास की और क्वींस कॉलेज बनारस में अंग्रेजी पढ़ने के लिए चले गए। क्वींस कॉलेज बनारस में अंग्रेजी पढ़ने के लिए चले गए, परंतु, परंतु क्या हुआ, अस्वस्थता के कारण इन्हें स्कूल अपना छोड़ना पड़ा। अस्वस्थता के कारण इनको अपना स्कूल छोड़ना पड़ा और स्वाध्याय से ही, घर पर ही शिक्षा से इनको क्या, इन, इन्होंने कौन-कौन सी शिक्षा ली, हिंदी, अंग्रेजी। घर पर ही इन्होंने क्या किया, हिंदी अंग्रेजी में अच्छा ज्ञान प्राप्त किया और फारसी इनको पहले से आती थी। निजामाबाद के मिडिल बाद में इनको क्या हुआ, जब इन्होंने इन, इस पर अच्छा ज्ञान प्राप्त हुआ तो इनको सरकारी नौकरी मिल गई और वो निजामाबाद वापस आ गए और निजामाबाद के मिडिल स्कूल में अध्यापक कानूनगो के पद पर कार्य किया, ठीक है, सरकारी थे, अध्यापक कानूनगो के पद पर कार्य किया। तथा काशी विश्वविद्यालय में, काशी हिंदू विश्वविद्यालय में अवैतनिक शिक्षक, शिक्षा के पदों पर भी इन्होंने कार्य किया है, ठीक है। इनका प्रमोशन हो गया तो काशी विश्वविद्यालय में इन्होंने शिक्षक के पदों में कार्य किया है, ठीक। और सन 16 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को इनकी मृत्यु हो गई। कब हुई? 16 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस। जन्म कब हुआ? 15 अप्रैल अठारह सौ पैंसठ ईस्वी को इनका जन्म, 16 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को इनकी मृत्यु हो गई। तो अब बात करें इनके साहित्यिक परिचय के बारे में कि इन्होंने साहित्य में आखिर योगदान क्या क्या किया, क्या किया है इन्होंने साहित्य में। प्रारंभ में ये ब्रजभाषा में कविता किया करते थे। किस भाषा में कविता करते थे? ब्रजभाषा में कविता किया करते थे। देखिए हमने इसको हाईलाइट किया हुआ है, आपको भी ऐसे ही हाईलाइट करना है, ठीक। जिसका रसकलश एक सुंदर उदाहरण, इनका जो ग्रंथ है रसकलश, जिसकी इन्होंने रचना की रसकलश, वो किसमें की है? ब्रजभाषा में, जो इसका एक सुंदर उदाहरण है। महावीर प्रसाद द्विवेदी, महावीर प्रसाद द्विवेदी के प्रभाव से ये खड़े बोली के क्षेत्र में आए। किसके प्रभाव से? महावीर प्रसाद द्विवेदी के प्रभाव से ये खड़ी बोली गद्य, खड़ी बोली के क्षेत्र में आए। और एक वर्ष विषय की विविधता हरिऔध जी की प्रमुख विशेषता है। एक वर्ष विषय की विविधता हरिऔध जी की प्रमुख विशेषता है। तथा प्रिय प्रवास के लिए इन्हें मंगला प्रसाद पारितोषिक पुरस्कार भी मिला है। किसके लिए? प्रिय प्रवास इनकी बहुत ही ज़्यादा प्रमुख रचना है। इसको बहुत ज़्यादा बार एक एक नंबर में पूछा गया है, ठीक। और हरिऔध जी का जीवन परिचय एग्जाम में आता ही आता है, तो आपको इसको बिल्कुल नहीं छोड़ना है, ठीक। तो बात करें इनकी रचनाओं के बारे में कि कौन-कौन सी इनकी रचनाएं हैं। तो हरिऔध जी की कुछ इंपॉर्टेंट रचनाओं को हमने अपने इसमें शामिल किया है। अगर कुछ छूट गई हैं तो आप उसको चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। कुछ हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट को रखा है और कुछ छूटी भी हैं, तो आप उनको भी देख लेना। तो यहाँ पे हमने प्रिय प्रवास, पहली रचना इनकी प्रिय प्रवास, फिर वैदेही वनवास, पारिजात, चुभते चौपदे, चौखे चौपदे, रस कलश, अधखिला फूल, ठेठे हिंदी का ठाट। तो देखिए इनकी अधखिला फूल, रस कलश, चुभते चौपदे भी कभी कभी पूछ लेता, पता नहीं चलता किस लेसन से आया। पारिजात, वैदेही वनवास और प्रिय प्रवास, ये तो अक्सर ही आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगी। हर क्षण में इन, इनके उससे एक रचना आती ही आती है, तो आपको इनको तो बिल्कुल नहीं छोड़ना, ठीक। तो ये बात हुई इनके जीवन परिचय के बारे में, स्मरणीय बिंदुओं के बारे में, साहित्यिक परिचय के बारे में। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इनके नेक्स्ट टॉपिक पे। Thank you for watching this video.